दोस्तों वर्ब के एक और लेक्चर में आपका स्वागत है। हम फिर से एक एक और वीडियो डाल रहे हैं आज। तो दोस्तों देखिए, जब भी आप वर्ब पढ़ते हैं तो मॉडल्स अगर अच्छे से समझ आए तो आपको इंग्लिश बोलने में बहुत सारी परेशानियां नहीं हो सकती है। Now let us discuss कि हम आज का जो टॉपिक है वो क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं केन और could का इस्तेमाल, यानी आपने केन तो पहले पढ़ा है, उसको पैरेलली कंपेयर करेंगे could के साथ, then after आपको हम पढ़ाएंगे could का कहाँ इस्तेमाल होता है। अगर आप could का इस्तेमाल सीख गए तो आपको ये बहुत काम आने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों इसको शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग प्लेलिस्ट नहीं देखे हैं प्लीज़ जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट ऐड किया गया English grammar and composition by SC Gupta sir, that is freely available content, आप जाइए वहाँ से पढ़िए। तो देखिए जो पहला रूल पढ़ते हैं, केन एवं could दोनों का प्रयोग रिक्वेस्ट हेतु किया जा सकता है। देखिए जब आप केन और could का इस्तेमाल करेंगे तो रिक्वेस्ट के लिए आप कर सकते हैं। लेकिन आ, आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा कि सर क्या केन और could दोनों सेम रिक्वेस्ट को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि जो अनुरोध करने की जो तीव्रता है, जो पोटेंसी है, क्या सेम है? तो मेरा उत्तर होगा नहीं। केन से थोड़ा कम रिक्वेस्ट का भाव दिखता है, ठीक है, लेकिन could से ज़्यादा पोलाइटनेस दिखता है। आप कहीं भी अगर ज़्यादा पोलाइटनेस दिखाना चाहते हैं, कहीं भी एक्सप्लेन करना चाहते हैं, किसी बड़े व्यक्ति के साथ बोलना चाहते हैं, तो वहाँ पर आप could का इस्तेमाल कीजिए। जैसे मैं अगर बोलूँ could you give me your umbrella, तो यहाँ पर हम उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, पोलाइटनेस दिखा रहे हैं, बहुत तेज़ बारिश हो रहा है इसलिए हम उनसे छाता मांग रहे हैं। लेकिन हम यहाँ बोलते can you give me your umbrella, that I am not just representing the more politeness, I am just telling him कि तुम अपना अम्ब्रेला हमें दे सकते हो। रिक्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन not like that could. Could में बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट दिख जाता है, मोर पोलाइटनेस दिखता है, आप बहुत आपके मुंह से मधुरता टपकता है, मधुर टपकता है, ऐसा हो जाता है। जैसे हम अगर बोलते हैं could you lend me your sofa set, तो यहाँ पर हम उसे विनम्र अनुरोध कर रहे हैं क्या आप हमें अपना सोफा सेट दे सकते हैं। यहाँ could सकते थे नहीं बनेगा, दे सकते हैं, क्योंकि could यहाँ पर आ, वो वर्ब नहीं रह पाया, यहाँ पर ये मॉडल्स बन गया है, ठीक है, केन का पास नहीं रह पाया, यहाँ पर ये मॉडल्स बन गया। यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा, could you, जैसे मैं बोलूँ could you lend me your sofa set, तो तुम क्या अपना सोफा सेट दे सकते थे? नहीं, यहाँ पर हम रिक्वेस्ट करें कि आप अपना सोफा सेट दे सकते हैं हमें, ठीक है। देखिए could एक बहुत अच्छा तरीका है किसी रिक्वेस्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए। अगर आप कोई रिक्वेस्ट को बताना चाह रहे हैं, इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पर could का इस्तेमाल कीजिए। अल्टरनेटिव है वुड का, ये थोड़ा ज़्यादा पोलाइट हो जाता है जब आप कोई ऑफिस में काम कर रहे हैं, किसी से कोई फाइल मांग रहे हैं, तो उस स्थिति में आप could का इस्तेमाल कीजिए। आप कहिए could you please send me an application form, क्या आप मुझे एक एप्लीकेशन फॉर्म भेज सकते हैं। Here politeness is just glitterizing, okay. तो हम ये आगे पढ़ते हैं। ये practical English grammar Thompson and Martin साहब का जो किताब है उससे ये लिया गया। कोट से ज़्यादा पोलाइटनेस अच्छा लगता है। जब आप कहीं जाते हैं ऑफिस में, कोई आप किसी से कोई फाइल मांगते हैं तो आप ऐसे कहिए could you please pass me that file. इस स्थिति में बहुत अच्छा लगता है सुनकर uh, सामने वाले को, और आपसे वो ज़्यादा प्रभावित होंगे।
दोस्तों आगे पढ़ते हैं। देखिए could का जो इस्तेमाल है ये मोस्ट वी वी आई है दोस्तों। Could का जो इस्तेमाल है ये पास्ट एबिलिटी को दिखाने के लिए करते हैं। हमारा जो पास्ट में क्षमता रहा है बट अब वो नहीं है, उसे दिखाने के लिए करते हैं। जैसे जब मैं जवान था तो मैं साइकिल जो है रेलिंग पे से कुदा देता था। Just I am just joking. मतलब आपकी वो एबिलिटी दिखाएंगी जो आप पहले पास्ट में आपके साथ था, अब नहीं है। जैसे हम लोग जैसे जवान हैं, हमारे अंदर में बहुत सारी क्षमताएं हैं, हम बहुत सारे काम को कर सकते हैं, बट जब हम बूढ़े होंगे तो in that condition our condition will become worse. और स्थिति में हम वो कहेंगे जब हम जवान थे तो पेड़ पे चढ़ जाया करते थे, जब हम जवान थे तो दोनों हाथ से लिख लिया करते थे, जब हम जवान थे तो एक बार में दो साइकिल चला लिया करते थे। This kind of thing, past ability यानी जो भूतकाल की क्षमताएं हैं उसे दिखाने के लिए could का इस्तेमाल करते हैं। जैसे एग्जाम्पल समझिए, वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने दिया है यहाँ पर। When I was young I could climb any tree. ठीक है दोस्तों, जब मैं यंग था तो मैं किसी भी पेड़ पे चढ़ जाया करता था। When Ram was young he could swim across the river, this river. जब राम जवान था तो इस नदी के इस पार से उस पार जा जा सकता था, यानी उसमें क्षमता था, वो जा सकता था। ठीक है, क्लियर बात। तो आप could का इस्तेमाल पास्ट एबिलिटी को दिखाने के लिए कर सकते हैं। अब ये भी कहिए when I was in class tenth, आप जोड़ सकिए जिसके साथ I could express myself better in better way, या कुछ और भी जो आप जोड़ना चाहे आप जोड़ सकते हैं। अगला दोस्तों जो could का इस्तेमाल है, could का प्रयोग वर्तमान आ, में आवश्यकता यानी अभी प्रेजेंटली जो नेसेसिटी है, एबिलिटी है, उसके संदर्भ में किया जा सकता है। जैसे मैं कोई दुकान चला रहा हूँ और मैं कुछ दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, तो मैं अपने भाई को या अपने जो भी फ्रेंड्स है उसको मैं बोलूँगा could you run this business by yourself, अगर जरूरी पड़ा तो क्या तुम इस बिजनेस को खुद चला सकते हैं अगर मैं बाहर चला गया तो। इस संदर्भ में आप ये कर सकते हैं। ठीक है, could you run this shop by yourself, इसका मतलब अगर जरूरी पड़ा तो क्या तुम इस दुकान को चला सकते हो। अगला है could you get another job, अगर तुमको इस जॉब से निकाल दे तो क्या तुमको दूसरा जॉब मिल सकता है, इस स्थिति में भी कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों समझ में आया। देखिए could का प्रयोग प्रेजेंट परफेक्ट में ऐसी पॉसिबिलिटी को व्यक्त करते हैं जो पूर्ण नहीं हुआ है। देखिए जो पास्ट एबिलिटी पूर्ण नहीं हुआ उसके लिए भी कर सकते हैं। जो पास्ट में अगर ये काम किया होता तो ये काम हो जाता उसके साथ। जैसे अगर वो तेजी से भागा होता तो वो ट्रेन पकड़ लेता। हम्म, इसमें भी कर सकते हैं इस्तेमाल प्रेजेंट परफेक्ट में पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए। जैसे he could have sent a message, वो एक मैसेज भेज सकता था बस उसने मैसेज नहीं भेजा। एक एग्जांपल और समझते हैं। He could have done it without much problem, उसके समस्या ज़्यादा नहीं होती, वो इसे कर सकता था बट उसने नहीं किया।
क्लियर दोस्त? तो could का उपयोग हम प्रेजेंट परफेक्ट में पास्ट एबिलिटी को दिखाने के लिए करते हैं जहां पर वो कार्य संपूर्ण नहीं हुआ। जैसे you could attend grammar class but you didn't attend, तुम grammar क्लास अटेंड कर सकते थे लेकिन तुमने अटेंड नहीं किया, नहीं किया इसलिए क्योंकि यह फ्री क्लास था इसलिए, जस्ट आई एम जॉकिंग यार, ठीक है। अब अगला जो दो, दोस्तों है, देखिए कैन के पास्ट टेंस के रूप में could का प्रयोग होता है। देखिए आपको पता है जब हम नरेशन का इस्तेमाल करते तो कैन का पास्ट could लेते हैं। जैसे Ramesh told me he could lend me this his umbrella, I did all that I could. अब दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, काल्पनिक कंडीशंस में could का प्रयोग निम्न प्रकार होता है जो अनरियलिस्टिक है। आपको पता है वो स्टार्ट होता है इफ से, एज इफ से वो सेंटेंस स्टार्ट होता है। जैसे if I had more money I could build a temple, अगर मेरे पास बहुत पैसा होता, ज़्यादा पैसा होता तो मैं निश्चित रूप से एक मंदिर बनवाता। तो यहाँ पर could किसके लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो काल्पनिक है, जो रियल नहीं है, है ना। अगर मेरे पास पंख होते तो मैं हिमालय पे उड़ के चला जाता। यहाँ पर could का इस्तेमाल हमने अनरियलिस्टिक कंडीशन में किया। If I had more money I could give one crore to every one in India, गरीबी मिटा देता मैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम could का इस्तेमाल दोस्तों कर सकते हैं, रिमेंबर दिस थिंग, ओके। ये चीज़ें क्लियर है, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। और अगले वीडियो में हम शैल और विल के बारे में पढ़ेंगे। Thank you very much for watching this video. आप इस वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, प्लीज़ दोस्तों लाइक कीजिए, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। और प्लेलिस्ट में जाइए, आर्टिकल्स चैप्टर को मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया है, बहुत बेसिक और बारीकी से पढ़ाया है। हिंदी माध्यम छात्र के लिए एक ये उपाय है कि आप मेरे साथ पढ़ते रहिए, grammar आपका मजबूत होता रहेगा और इसका क्वेश्चन आंसर भी हम करते रहेंगे दोस्तों। प्लीज़ आप लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए।